अस्सलाम वालेकुम नमस्ते दोस्तों, उम्मीद करती हूँ आप लोग सब ठीक होंगे। सुबह का समय हो गया, यहाँ पर उठ गए। आज का ब्लॉगिंग में हम क्या क्या करेंगे आप लोग के पास शेयर करेंगे। अगर मेरा ब्लॉगिंग चैनल आप लोग का पसंद है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। आज हम ब्लॉगिंग चैनल में छोटा सा एक टिप्स लेके आए हैं, बहुत ही काम आने वाला है। यहाँ पर हम वैसलीन और प्याज लिए हैं, एक प्याज लिए हैं और यहाँ पर हम वैसलीन लिए हैं। यहाँ पर हम क्या करेंगे दिखाते हैं आगे। यहाँ पर हम प्याज को दोनों साइड अच्छी तरह से साफ़ कर लेंगे। देखिए यहाँ पर हम पीछे वाला जो पार्ट है उसको काट के हटा लेंगे और छिलका को अच्छी तरह से साफ़ कर लेंगे। यहाँ पर हम ज़्यादा बड़ा प्याज नहीं लिए हैं, मीडियम साइज़ का प्याज लिए हैं। ज़्यादा छोटा भी नहीं है, ज़्यादा बड़ा भी नहीं है, मीडियम साइज़ का है। जितना हमको ज़रूरत है उतना बड़ा हम लिए हैं। आप चाहे तो बड़ा छोटा दोनों कोई भी ले सकते हैं। अब यहाँ पर हम प्याज को छील लिए हैं। अब यहाँ पर हम प्याज को छीलने के दो भाग कर लिए हैं प्याज को। अब यहाँ पर हम छोटे छोटे पीस करके यहाँ पर हम काटेंगे। जितना छोटे छोटे पीस करेंगे उतना ही ये अच्छा बनेगा। अब यहाँ पर देखिए इस तरह करके हम छोटा छोटा टुकड़ा दोनों पीस को हम करेंगे। ज़्यादा बड़ा नहीं करना है छोटा छोटा ही करना है। इस तरह करके पीस करना है। आप चाहे तो किसी ग्रेटर में भी ग्रेटर कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर हम छोटा छोटा पीस करके यहाँ पर हम बनाएंगे। वैसलीन और प्याज का छोटा सा टिप्स बहुत ही काम आने वाला है और बहुत ही कारगर वाला टिप्स है। देखिए यहाँ पर हम दोनों प्याज को अच्छी तरह से काट लिए हैं और जो पीछे वाला पार्ट है वो अच्छी तरह से साफ़ कर लेंगे। यहाँ पर पीछे वाला पार्ट को नहीं देना है, ये अच्छा से गलेगा नहीं, इसीलिए इसको हटा के देना है। अब देखिए यहाँ पर हम सब हटा लिए हैं। अब यहाँ पर हम एक मसाला कूटने वाला ओखली हम यहाँ पर लेंगे। देखिए यहाँ पर हम छोटा छोटा पीस किए हैं। देखिए इसमें हम प्याज को डाल देंगे और अच्छी तरह से यहाँ पर हम कूट लेंगे। आप चाहे तो ग्रेटर में भी कर सकते हैं, लेकिन उसमें ज़्यादातर अच्छा नहीं होता है, इसीलिए यहाँ पर हम जो इसका रस रहता है सब इसी में रहेगा प्याज का। यही रस जो है, ये रस का ही कारगर वाला रेमेडी बन के तैयार हो जाएगा और बहुत ही काम आने वाला है आपका। अब देखिए यहाँ पर हम प्याज को अच्छे यहाँ पर हम कूट लिए हैं। ज़्यादा एकदम पेस्ट नहीं बनाए, थोड़ा सा यहाँ पर दरदरा सा हम कूटे हैं। इस तरह कूट के देने से बहुत ही अच्छा बनेगा आपका वैसलीन और प्याज का रेमेडी। अब यहाँ पर हम गैस चालू करेंगे और एक छोटा सा कढ़ाई लेंगे। इस कढ़ाई में हम क्या करेंगे दिखाते हैं आगे। यहाँ पर एकदम स्लो आंच रखना है, ज़्यादा तेज़ आंच नहीं रखना है। यहाँ पर हम सरसों का तेल लेंगे, ज़्यादा हम नहीं बनाएंगे, जितना हमको ज़रूरत है उतना ही हम बना रहे हैं। जब हम बना रहे थे तो सोचे हम एक छोटा सा ये वाला टिप्स बना करके हम आप लोग के पास शेयर करेंगे। ज़रूर आप लोग का पसंद आएगा। पसंद आएगा तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। पर हम ज़्यादा तेल को गर्म नहीं करेंगे, एकदम हल्का तेल गर्म रहेगा तब यहाँ पर हम जो प्याज को दरदरा सा कूटे हैं उसको हम डालेंगे। अब यहाँ पर हम आँच को एकदम हम स्लो कर दिए हैं और स्लो आँच से यहाँ पर हम प्याज को पकाएंगे। यहाँ पर इसी तरह चलाते रहना है थोड़ी थोड़ी देर में, और नहीं तो प्याज जल जाएगा तुरंत, तो अच्छा नहीं बनेगा आपका रेमेडी। इसीलिए यहाँ पर एकदम स्लो आँच से प्याज को पकाना है। देखिए आँच एकदम मेरा स्लो है और स्लो आँच से धीमी आँच से जितना अच्छी तरह से पकेगा उतना ही आपका रेमेडी कारगर होगा। अब यहाँ पर हम धीरे धीरे अच्छी तरह से चलाते रहेंगे। अब देखिए यहाँ पर मेरा प्याज का कलर चेंज हो गया है। इससे भी थोड़ा सा और हम इसका चेंज करेंगे कलर, थोड़ा सा और जो बचा खुचा है वो रस जो है प्याज का वो अच्छी तरह से निकल आएगा। प्याज का जो रस है वही कारगर वाला बन के तैयार हो जाएगा, बहुत ही काम आने वाला है। इस हम इस तरह बना करके और आजमाए फिर हम आप लोग के पास शेयर कर रहे हैं। सोचे एक छोटा सा टिप्स हम आप लोग के पास शेयर करेंगे, ये वाला ज़रूर आप लोग का पसंद आएगा। पसंद आएगा तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। आप लोग जो लाइक करते कमेंट करते तो बहुत ही अच्छा लगता है, लगता है मेरे साथ एक परिवार जुड़ गया है उसी तरह। अब यहाँ पर हम प्याज को धीरे धीरे इसी तरह चलाते रहेंगे। देखिए इसका कलर भी चेंज हो गया है, इससे और थोड़ा सा हम डार्क करेंगे। जितना भी इसका प्याज का रस है वो अच्छी तरह से तेल में मेरा घुल जाएगा और निकल के मिल जाएगा। प्याज का रस जो है बहुत ही काम आने वाला है। अब देखिए यहाँ पर हम जो वैसलीन हम लिए थे वो वैसलीन को यहाँ पर हम डालेंगे। एक चम्मच छोटा चम्मच में यहाँ पर हम डालेंगे और आँच को एकदम हम स्लो रखे हैं। देखिए यहाँ पर हम वैसलीन को डालेंगे। जैसे ही हम वैसलीन को डालेंगे वैसे ही देखिएगा इसका कमाल किस तरह हो जाएगा। जो तेल है देखिए यहाँ पर हम वैसलीन डालते ही यहाँ पर देखिए इसका किस तरह तेल का कमाल देखिए किस तरह हो गया है। एकदम पूरी तरह से बबल्स आ गया है। ये बहुत ही कारगर वाला हम आ करके हम आप लोग के पास शेयर कर रहे हैं। देखिए इसका जब तक झाग ख़त्म नहीं होगा तब तक हम इसी तरह चलाते रहेंगे एकदम स्लो आंच से। अपने आप देखिए इसका झाग पहले जैसा था वैसे ही हो जाएगा। ये वैसलीन और तेल और प्याज अच्छी तरह से मिल जाएगा। जितना अच्छी तरह से मिलेगा उतना ही काम आएगा आपका। अब देखिए किस तरह हो गया है, पहले किस तरह झाग हो गया था, अब धीरे धीरे झाग ख़त्म होने लगा है। अब मेरा ये रेमेडी बन के तैयार हो गया है। अब यहाँ पर हम गैस बंद कर देंगे और जो यहाँ पर हम प्याज लिए थे वो प्याज को हम इस तरह करके ऊपर कर लेंगे सब, और जितना भी तेल है सब यहाँ पर जमा हो जाएगा। जितना भी इसका मिश्रण है सब हम ऊपर कर लेंगे। अब यहाँ पर सब ऊपर करने के बाद हल्का हल्का यहाँ पर हम दबाएंगे, जितना भी तेल है सब नीचे आ जाएगा।
जैसे ही कचरा ज़रा सा भी रहना ना चाहिए। देखिए कितना तेल निकल रहा है, इस तरह करके दबाइएगा। ये बहुत ही काम आने वाला तेल है, ये तेल बर्बाद नहीं होने देंगे। इसी तरह करके हम सब दबा लेंगे और सब तेल को हम निचोड़ के निकाल लेंगे। अब यहाँ पर हम ठंडा होने के बाद दिखाते हैं आगे ये वाला क्या करेंगे। देखिए मेरा तेल भी ठंडा हो गया है और अच्छी तरह से तेल सब निचोड़ के निकल गया है। अब यहाँ पर हम एक कटोरा लेंगे और कटोरा के ऊपर छन्नी रखेंगे और तेल को छानेंगे। एक भी जैसा इसका जो कचरा है वो नहीं जाएगा, जो प्याज वगैरह जो है वो तेल में नहीं जाना चाहिए। इसीलिए यहाँ पर हम एक छन्नी लेंगे और छन्नी में छान करके अच्छी तरह से तेल को कटोरा में हम रखेंगे। अब यहाँ पर हम अच्छी तरह से साफ़ करके हम सब तेल को यहाँ पर हम डालेंगे छन्नी के ऊपर। तेल जैसे बर्बाद नहीं करेंगे, बहुत ही कारगर वाला तेल है, बहुत ही काम आने वाला है। अब यहाँ पर हम एक चम्मच से दबा कर करके सब यहाँ पर तेल को निचोड़ के हम निकाल लिए हैं और जो ये प्याज का है वो हम अलग करके रख दिए हैं। अब देखिए इतना सा तेल मेरा निकला है। अभी तेल हम क्या करेंगे दिखाते हैं आगे। यहाँ पर हम एक बोतल लिए हैं, एकदम फ्रेश बोतल है, ये वाला एकदम साफ़ करके लेना है, जैसे इसमें पहले गंदगी नहीं रहना चाहिए। अब यहाँ पर हम इसी बोतल में हम भर के रखेंगे। आपका जब चाहे कहीं भी आप थोड़ा सा हम लोग को कुछ घुटना वगैरह कहीं भी दर्द होता है तो हम लोग डॉक्टर के पास चले जाते हैं, डॉक्टर का भी पैसा दे देते हैं, लेकिन थोड़ा सा ये वाला मेहनत करके एक बार इस तरह करके बना करके तेल लगा लीजिए, फिर देखिएगा ये जो तेल है बहुत ही कारगर वाला तेल है, बहुत ही जल्दी राहत हो जाएगा और बहुत ही जल्दी ठीक भी हो जाएगा। डॉक्टर का पैसा देने का कोई ज़रूरत नहीं है। अब यहाँ पर हम ढक्कन बंद कर दिए हैं। आपका जब मन चाहे तब ये वाला लगा सकते हैं। थोड़ा थोड़ा ही लगाना है, ज़्यादा नहीं लगाना है। एक दो बूंद लीजिए, फिर जहाँ आपका दर्द होगा वहाँ पर लगा सकते हैं। अभी हम दिखाते हैं हम कहाँ लगाएंगे। पर जो थोड़ा सा कटोरा में तेल है उसी को हम लेकर के दिखाते हैं। यहाँ पर हम हाथ में लिए हैं, जहाँ पर मेरा कलाई है, कलाई में भी कभी-कभी क्या होता है बहुत ज़्यादा दर्द होने लगता है, नस खींचा खींचा लगता है, इसीलिए ऐसा ही तेल बना करके और रखिए और जहाँ आपका दर्द होगा वहाँ आप ले सकते हैं। घुटना में भी ले सकते हैं, कमर में भी ले सकते हैं और यहाँ पर कलाई वगैरह में भी ले सकते हैं। आपका जहाँ जहाँ जोड़ है वो सब में ले सकते हैं। बहुत ही जल्दी ठीक हो जाएगा और बहुत जल्दी आपका राहत होने लगेगा। एक बार ये वाला आजमा के देखिएगा, फिर आपका देखिएगा ठीक होगा कि नहीं, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। पहले हम ऐसे करके देखें, फिर हम ये वाला टिप्स बना के हम आप लोग के पास शेयर किए हैं। बहुत इसमें राहत होने लगता है तुरंत। देखिए ये जो जॉइंट है वो जॉइंट सब में इस तरह करके मिलाना है, अच्छी तरह से मिलाना है, जैसे एकदम तेल अच्छी तरह से मिल जाएगा तब जाके ये काम करेगा।
और प्याज जो है, प्याज में बहुत ही उसमें कारगर रहता है, इसीलिए प्याज का इस्तेमाल ज़रूर कीजिएगा, इस तरह बना करके रखिएगा। बच्चे को भी इस तरह यदि प्रॉब्लम है, कहीं पैर हाथ दर्द है तो इस तरह करके दे दीजिए कलाई वगैरह में, तुरंत ठीक हो जाएगा। देखिए यहाँ पर हम अच्छी तरह से तेल को मिला लिए हैं। अगर ये वाला टिप्स आप लोग का पसंद है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा Soni Home Vlogs चैनल में।